गाइस अगर आपके पास जेस्ट मनी का ईएमआई अवेलेबल है, यानी अगर आपको जेस्ट मनी का Credit Limit मिला हुआ है एंड आप इस अमाउंट को बैंक में ट्रांसफ़र करना चाहते हो, तो आज का ये वीडियो आपके लिए होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में जो ट्रिक बताऊंगा उसके थ्रू आप जेस्ट मनी का आपका जो लिमिट है, Credit Limit है, उसको बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो। बट क्या वो प्रोसेस है आगे हम बताएंगे, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, ताकि आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिस ना हो जाए। अब अगर बात करें कि कैसे अमाउंट को आप अपना बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो, तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक वेबसाइट रिकमेंड करूंगा। इस वेबसाइट का नाम है only first dot com, only zero one S T dot com. जैसे ही आप डालेंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं एक S S L secured website है, तो यहाँ पे कोई आपका ऐसे कार्ड डिटेल वगैरह सब कुछ सेफ रहता है एंड एक ट्रस्टेड वेबसाइट है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे प्रोडक्ट दिखेगा। आपको सिंपल सा चीज़ क्या करना है, कोई भी ऐसे प्रोडक्ट ऑर्डर करना है जिसका प्राइस मोर देन 900 रुपीज़ हो, यानी 900 रुपये या तो उससे ज़्यादा का प्राइस का कोई भी प्रोडक्ट आप इस वेबसाइट से ऑर्डर कर लीजिए। तो नॉर्मली मैं क्या करूँ, यहाँ पे फिल्टर लगा लेता हूँ प्राइस हाई टू लो का, एंड यहाँ पे आप देख सकते हो सारे प्रोडक्ट्स यहाँ पे आ रहे हैं। तो एक सिंपल मैं एक 1949 का एक 1875 का एक प्रोडक्ट मैंने उठा लिया है। इस प्रोडक्ट को सिलेक्ट करने के बाद जैसे ही आप आगे प्रोसीड करोगे तो कैसे आपको यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन दिखेगा, एक एक चीज़ें बताऊंगा। कोई भी एक सिलेक्ट साइज आपको करना है, यहाँ पे आपको पेमेंट का ऑप्शन में जेस्ट मनी का ऑप्शन दिखेगा, वो चीज़ मैं आगे डिटेल में दिखाता हूँ। तो गाइस प्रोडक्ट जैसे आप सिलेक्ट कर लेते हो, यहाँ पे चेकआउट का ऑप्शन होगा, चेकआउट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज पे रीडायरेक्ट करेगा, जहाँ पे आपको कुछ आपका डिटेल्स फिल आउट करना होगा। यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन होगा, ऑलरेडी मेरा लॉगिन है इसलिए यहाँ पे मेरा लॉग आउट का ऑप्शन आ रहा है। तो आपको यहाँ पे लॉगिन विद गूगल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नाम, लास्ट नेम, एड्रेस, ये सारी चीज़ें मेंशन करना है एंड आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ऐसे ऑप्शन आपके सामने दिखेगा, free shipping five to seven business days, इस ऑप्शन को क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अलग-अलग पेमेंट ऑप्शंस दिखेगा, Razorpay, PayPal, cash on delivery and free cash. आपको यहाँ पे करना है रेजर पे वाले ऑप्शन को चूज करना है एंड यहाँ पे आपका बिलिंग एड्रेस जो भी होगा वो आपको मेंशन करना है एंड आगे आपको कंटिन्यू करना रहेगा। अब गाइस जैसे ही आप यहाँ पे प्लेस ऑर्डर का ऑप्शन पे आते हो, रेजर पे को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अलग-अलग बहुत सारे ऑप्शंस दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, ईएमआई ऑप्शन पे आना है एंड आप यहाँ पे देख सकते हो EMI on cards and Zest Money का ऑप्शन आपको दिया होगा। जेस्ट मनी के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप जेस्ट मनी वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको आपका रीडायरेक्ट किया जाएगा। ऑलरेडी मेरा लॉग्ड इन है एक नंबर से जो कि इसके लिए जेस्ट मनी के लिए एलिजिबल नहीं है। आपको सिंपल सा क्या होगा, आपको यहाँ पे जेस्ट मनी का रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपसे मांगा जाएगा, आप मोबाइल नंबर डालेंगे, ओटीपी डालेंगे, यहाँ पे आपके पास प्लान आएगा कि कितना ईएमआई करना है एंड आप नेक्स्ट प्रोसीड करेंगे, एक ओटीपी सबमिट करेंगे, आपका ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाता है। जैसे ही ये चीज़ कंप्लीट हो जाएगा, यहाँ पे आपको रिफंड लेने के लिए क्या ऑप्शन फॉलो करना पड़ेगा अब मैं आगे आप लोगों को बताऊंगा। तो दोस्तों इस वेबसाइट से आपको रिफंड लेने के लिए एक सिंपल सा प्रोसेस होगा जो आपको फॉलो करना है। आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे एक क्लिक करना होगा, जैसे ही हो जाएगा तो आपको इस वेबसाइट के अंदर आना है। मैं आप लोगों को अभी शो करता हूँ क्योंकि वेबसाइट के होम पेज में आने के बाद मैं आप लोगों को शो कर दूंगा कि कैसे आपको ये चीज़ करना होगा। तो नॉर्मली आपको ओनली फर्स्ट डॉट कॉम में फिर से वापस आना होगा एंड जैसे आप ओनली फर्स्ट डॉट कॉम इस वेबसाइट के अंदर आ जाते हो तो यहाँ पे आपको थ्री लाइंस दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है एंड थ्री लाइंस पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन होगा। कॉन्टैक्ट अस के ऑप्शन में आपको जाना है एंड यहाँ पे आपको जाके ये फॉर्म सबमिट कर देना है। चूज एंड इशू में जाना है एंड आपको कैंसलेशन वाला ऑप्शन को चूज करना है एंड आप यहाँ पे अपना रिमार्क्स लिख के इसको सबमिट करना है। तो जैसे ही आप सबमिट करेंगे उसका विद इन 24 आवर्स के अंदर अंदर आपको एक ईमेल कंफर्मेशन आएगा जहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि आप इस पेमेंट को कैसे वापस लेना चाहते हो। अगर आपको ये पेमेंट बैक टू सोर्स यानी अगर आपको जेस्ट मनी में वापस चाहिए तो आपको इसके लिए कोई चार्जेस नहीं देना होगा। जितना अमाउंट का आपने पेमेंट किया है एंटायर अमाउंट आपको वापस मिल जाएगा। अगर आपको ये पेमेंट बैंक में चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपसे ऑप्शन पूछा जाता है, अगर आप ये सिलेक्ट करते हो कि मुझे पैसा बैंक में चाहिए तो ये कंपनी आपसे तीन परसेंट का चार्ज डिडक्शन करेगा एंड अमाउंट बाकी आपका बैंक में ट्रांसफ़र कर देगा। आपको कितना अमाउंट ट्रांसफ़र होगा ये सारे चीज़ें मेंशन रहता है जो मेल आता है उस पर। तो एंटायर प्रोसेस में पेमेंट करने के बाद मेल करना कैंसिलेशन के रिलेटेड एंड कंफर्म्ड होकर आपका कैंसिलेशन प्रोसेस होकर रिफंड मिलने तक का लगभग transaction plus two working days का टाइम लगता है। यानी आज अगर आप ऑर्डर प्लेस करते हो तो कल छोड़ के परसों तक आपके अकाउंट में पैसा वापस आ जाएगा। एंड एक बेस्ट ट्रिक है जहां पे ओनली लगभग ढाई तीन परसेंट आप खर्चा करके अपना अकाउंट में पैसा वापस ले सकते हो, जो कि आपका जेस्ट मनी का बैलेंस हो अपने बैंक में ट्रांसफ़र करा सकते हो। बाकी अगर आप डिटेल में इसके रिगार्डिंग कुछ भी क्वेरी है, कैसे करना है या क्या प्रोसेस होता है जानना चाहते हो, तो नीचे एक WhatsApp Number रिफ्लेक्ट हो रहा है, उस WhatsApp Number पे भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। मैं आप लोगों को डिटेल्स में चीज़ को समझाऊंगा। तो दोस्तों आशा रखते हैं इस वीडियो से आप लोगों को कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।